नमस्कार, आप देख रहे हैं ABNN NEWS. मैं हूं आपके साथ में मनीषा झा। केंद्र की मोदी सरकार के पहले कार्यकाल में ऐसे मामले आम हो गए थे जब कुछ लोगों ने सरकार के विरोध में साहित्य अकादमी के पुरस्कार वापस लौटा दिए थे। लेकिन उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ में एक ऐसा मामला सामने आया है जिसमें आरोप है कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ने अपने एक छात्र को दी गई PhD की डिग्री सिर्फ इसलिए वापस मांग ली क्योंकि छात्र ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की प्रशंसा की थी। हालांकि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी प्रशासन इन आरोपों को आधारहीन बता रहा है। मंगलवार को अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के PhD स्कॉलर दानिश रहीम ने आरोप लगाया कि विश्वविद्यालय ने उसे अपनी PhD की डिग्री इसलिए वापस करने को कहा क्योंकि उसने मीडिया में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की प्रशंसा की थी। दानिश रहीम ने इस मुद्दे पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तथा मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को पत्र लिखकर हस्तक्षेप करने की मांग की है। दानिश ने बताया कि उसे विश्वविद्यालय की तरफ से मार्च 2021 में PhD की डिग्री दी गई थी, लेकिन अगस्त 2021 में उसके पास पत्र आता है जिसमें कहा जाता है कि उसकी डिग्री गलत है। साथ ही दानिश ने यह भी बताया कि पिछले साल दिसंबर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने AMU के एक कार्यक्रम को संबोधित किया था और उसके बाद उसने मीडिया में प्रधानमंत्री मोदी की प्रशंसा की थी। उसने आरोप लगाया कि प्रधानमंत्री मोदी की प्रशंसा के बाद उसके साथ AMU में खराब बर्ताव शुरू हो गया था और जब PhD के लिए वाइवा होना था तो चेयरमैन ने बुलाकर कहा था कि किसी राजनीतिक पार्टी के प्रति इस तरह खुलकर नहीं बोलना चाहिए।
मेरा नाम है डॉक्टर दानिश रहीम। मैंने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से डिपार्टमेंट ऑफ लिंग्विस्टिक्स से PhD किया है। PhD मुझे की डिग्री 9 मार्च 2021 को अवार्ड हो गई। उससे पहले जो मेरी साथी थी डॉक्टर मारिया नईम, उनको नवंबर 2020 में अवार्ड हो गई। अवार्ड होने के बाद छः महीने गुजर जाने के बाद 4 अगस्त 2021 को हमें AMU की तरफ से एक प्राप्त मिलता है, लेटर इशू होता है कि आपको जो डिग्री दी गई है वो गलत और अनजाने में दी गई है, आप अपनी लिंग्विस्टिक की डिग्री जमा करके लैम की डिग्री ले लें। ये सुनकर मैं परेशान हो गया, आश्चर्यचकित हो गया कि ये मेरे साथ और मेरी साथी के साथ हुआ क्या। फिर मैंने जब अपनी ज़िंदगी के छः पाँच महीने पीछे में गया और मैंने सोचा ये हुआ क्यों, तो वो मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि मैंने जो 22 दिसंबर 2020 को देश के पीएम की तारीफ़ की थी, जब देश के पीएम ने AMU को संबोधित किया था सौ साल प्रोग्राम में, मैंने देश के पीएम की और AMU के वाइस चांसलर की तारीफ़ की थी। तो मेरे वाइवा यानी कि 8 फरवरी से पहले दो या तीन दिन मेरे चेयरमैन ने मुझे बुलाया और उन्होंने कहा कि आप एक student हैं और आपको किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के फेवर में या ख़िलाफ़ नहीं बोलना चाहिए। आपने जो इंटरव्यू दिया था मीडिया को, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को, उससे ये हाव भाव से आपके पता चलता है कि आप जो हैं वो राइट विंग के आदमी हैं। मैं वो चुन के खामोश हो गया सुनकर। मैंने उसके बाद वाइवा दिया, मेरा वाइवा हुआ, डिग्री अवार्ड हो गई। उसके बाद चार अगस्त को जब ये लेटर मिला तो मैं परेशान हो गया। मैंने लेटर का जवाब AMU को दिया, मेरी जो कलीग हैं, साथी है मारिया नईम, उन्होंने भी दिया, लेकिन मेरी AMU में कोई सुनवाई नहीं हुई। मजबूर होकर मुझे हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाना पड़ा और मैंने कल एक लेटर लिखा है देश के पीएम को, यूपी के सीएम को और सारी हायर अथॉरिटी को जो हायर एजुकेशन को देखती है, उसमें मैंने यही डिमांड किया है कि मेरी ज़िंदगी से ना खेले AMU, मैंने जो पत्र लिखा उस पर कार्रवाई हो और मेरी जो डिग्री मुझे ईमानदारी की मिल चुकी है वही रहे, कोई ऐसी डिग्री ना मिले जो वैलिड ना हो। और जो AMU में मेरे खिलाफ साजिश कर रहे हैं उनके खिलाफ सरकार और देश के पीएम जो है, मैं हाथ जोड़ के गुजारिश करता हूँ उनके खिलाफ कार्रवाई करें।
हालांकि AMU प्रशासन ने दानिश के लगाए आरोपों को आधारहीन बताया है। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के प्रवक्ता सैफई किदवई ने बताया कि दानिश ने विश्वविद्यालय से एमए तथा लिंग्विस्टिक विभाग से language of advertising and marketing में PhD किया है। उन्होंने बताया कि विश्वविद्यालय का लिंग्विस्टिक विभाग लिंग्विस्टिक्स में भी PhD की डिग्री देता है और गलती से दानिश को लिंग्विस्टिक्स की डिग्री दे दी गई, जबकि उसने एलएएम में PhD किया हुआ है। ऐसे में सैफई किदवई ने कहा कि इस गलती को सुधारा जाएगा और इस घटना से राजनीति का कोई लेना देना नहीं है। तो फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी और अहम खबरों के लिए बने रहिए ABNN NEWS के साथ।